हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो शेयर मार्केट फ्रेंड अगेन, आज मैं बात करने वाला हूँ, नील कमल लिमिटेड के बारे में, ये एक फरनीचर, मट्रेल हैंडलिंग, और होम एंड लाइफस्टाल रिलेटेड और साथ में कुछ इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट बनाने वाल ये कोई रेकमेंडेशन वीडियो नहीं है, तो प्लीज वो एक्सपेक्ट करके ये वीडियो मत देखिए, मैं सिर्फ इसके जो बिजनेस मोडेल है, वो अंडस्टेंडिंग और इसको ओवराल स्टडी करने की कोशिश कर रहा हूँ, ये वीडियो में, ये 6 मंत का नील कमल ल पर बैठा हुआ है, और अगर 10-15 साल का ग्राफ देखते हैं, तो पिछले 4-5 साल में इसमें सबसे जादा मूँ आया है, उसके पहले तो mostly ये stagnant मूँ था, जादा मूमेंट नहीं हुआ करता था ये शेयर में, ये कंपनी बेसिकरी प्लास्टिक फरनीचर, क्रेट्स और कुछ details पता चलते हैं, तो यहां पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये उसका home page है, BSE का, उसके ओपर नील कमल सर्च करने पर ये page open होता है, यहां पर इसके peers के बारे में इन्होंने अच्छा सा details दिया हुआ है, मैं zoom करके दिखा देता हूँ, तो ये वो 4 peers के बारे में यह बिजनेसेस में भी है, और time technoplast, इन सब का जो sales है, वो mostly 500 से 1000-1000 करोड की range में, और profit भी करीबन उसी range में, जो नील कमल के आसपास है, 27-33-4 की range में, इसका जो share holding pattern है, नील कमल का, वो देखना थोड़ा सा ज़रूर ये, और interesting भी है, कि यहां पर मैंने open करके रखा हुआ, तो 63 33% जो shares है, वो company के promoter and promoter and promoter group के पास है, और public के पास है, 36% shares, इसमें भी अगर हम detail में चेक करते हैं, कि promoter में कौन है, तो फिर हम पता चलता है कि 48% जो है, share holding, वो इनके family और relatives में है, जिनके नाम यहां पर दिये हुए है, हितेन पारेक, नयन पारेक, मिस्टर मनीश पारेक, पूर्वी पारेक, मंजू पारेक, धनाय पारेक, ऐसे अलग-अलग पारेक family और relatives में पूरी distributed है, और बाकी जो 15% है, वो इन्होंने इसके थ्रू होल्ड के है, निल कमल बिल्डास प्राविट लिमिटेड, हैरलूम फैनास प्राविट लिमिटेड और श्रीमन्थ होल्डिं है along with this family, तो I think यह जो कतीन companies है, इनके family के होंगी, तो इस वज़े से 63% overall family और promoter holding दिखा रहा है, तो दूसरा जो public share holding है, इसके अदर public का share, उसमें कुछ interesting बात है, तो 13% जो है वो 3 mutual fund ने mostly hold के, December तक hold किया हुआ था, DSP small cap fund, LDFC small cap fund, Tata mutual fund, ऐसा कहा जाता है कि जो small cap या फिर जो companies में mutual fund बहुत stake hold करते है, 5-10%-3% ऐसे, तो वो companies में future bright होने के chances बहुत ज्यादा होते है, यह का assumption है, इसका कोई proof I don't think है, और दूसरे जो important investor है वो Dolly Khanna, जिनका company में investment है लगबख 2% का, तो Dolly Khanna एक बहुत popular investor आपको पता ही होगा, YouTube पे बहुत सारे videos भी बनते हैं उनके investment के, तो शायद उनकी investment होने के वज़े से भी Neil Kamal को थोड़ा extra glamour मिल गया है, और बाकी जो market bodies है, अलग-अलग ऐसे holding करके total 36% public share holding है, उसमें से 23% जो है, वो 2,00,000 से कम वाले छोटे investors है, जो की individually hold करते हैं, इसके अंदर holding apart from mutual fund में बोल रहा हूँ, तो यह हो गया, इनका share holding pattern, इनका graph, और इनका P ratio चल रहा है company का, वो लगभग 17 के करीब चल रहा है, जो की comparators का 20, 25, 23 के करीब है, तो वहाँ पे थोड़ा सा valuation के लिए scope I think हो सकता है, यह कोई recommendation नहीं, मैं just understanding opinion में बता रहा हूँ, तो और दूसरी चीज जो इस company से related है, इनके annual report में भी इतना ज्यादा detail में कुछ individually बताया नहीं गया, तो सबसे पहले discover Neil Kamal about us इतने यहाँ पे इन्होंने कुछ details दिये हुए, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इनके Neil Kamal के core businesses के list इन्होंने दिये, जैसे कि material handling solutions, molded furniture में company काम करती है, Neil Kamal mattress जो गद्दे वगरा आते हैं वो है, उसके बाद Neil Kamal home ideas है, home furnishing related things, और at home करके इनके retail material selling वाली chain है, store retail chain, और bubble guard solution भी यह provide करते है, इनके plants के detail location के साथ यहाँ पे दिये, लगबग 8-10 plants है इनके, 8 India में और शायद 2 शायद Shilanka में, Shilanka वाला name यहाँ पे mention नहीं किया हुए, तो ठीक है, North में Samba में है, उसके बाद Greater Noeda में उत्तर प्रदेश, East में बर्जोरा वेस्ट बेंगाल, सिंदर नासिक महारश्रा में है, सिल्वासा Union Territory दादरानगर हवेली में, ऐसे दो plants है, पॉंडी चेरी में है, और एक होसूर तामिल नडु में plant है, इनका टोटल जो एरिया है, वो 1 million square feet cover करता है इनका overall, अभी इनके leadership के बारे पता करते है, जो management detail जो सबसे आदा important होता है, एक small gap company में, क्यूंकि कुछ 2-4 लोग ही होता है small gap company में, जो company को drive करते हैं, जिनका influence company में बहुत जादा होता है, जिसके वज़े से इनका experience बहुत matter करता है, सबसे पहले तो है Mr. Vaman Rai Parekh, जो co founder promoter है, 40 साल से company के साथ associated है, दूसरे है Mr. Sharat Parekh, यह भी काफी लंबे आर्षे से company के साथ engaged है, फिर है joint MD और promoter of Neil Kamal, Mr. Hiten Parekh, फिर है president executive director, जो furniture section के है, वो है Mr. Manish Parekh, और फिर last में Mr. Nayan Parekh, जो president और executive director है, material handling देखते है, Neil Kamal का, तो यह 4-5 लोग के आपर details देए, इनको 25-30 साल का plastic और related industries का बहुत अच्छा खासा experience है, जो top management है, तो वो एक इनका plus point consider किया जा सकता है, इनके journey के बारे में overall establishment company का हुआ था, कैसे हुआ था हुआ उसका इक अच्छा सा इन्होंने diagrammatic format में दिया है, company का जो start हुआ था वो Mr. Vrajlaal, Shree Vrajlaal Parekh ने किया था, metal buttons manufacturing करते था 1931 से, 50-60 साल का company को history है, फिर company ने gradual movement करते में factory setup की, फिर 1981 में Neil Kamal Plastics करके independent venture शुरुआ, फिर इनको अलग-अलग contracts मिलते गए, और एक significant official crate supplier बने, जो crates होते हैं, जिसके अदर bottles वगेरा रखते हैं, cold drinks वाली company या, तो Coca Cola और Pepsi को ये crate supplier बने, 1994 में, 1994 में, फिर इन्होंने अलग-अलग जगह पे plant setup किये, और फिर 2005 में at home इन्होंने start किया, फिर 2006 में Germany की company के साथ JV किया, Bito Logger Technique करके, और फिर 2011 में अलग-अलग manufacturing plant start किये, और साथ में cambro manufacturing company USA के साथ JV किया, और फिर bubble guard का launch किया, 2017 में, तो ये इनकी journey थी, 1934 से लेका 2017-2018 तक, और फिर यहां पे इनके कुछ awards, awards के बारे में बताया हुआ है, और company के plants के कुछ details भी दिये वे, overall जो race है company का, तो इनके 10 large manufacturing plants है, across India और Sri Lanka, जो 1 million square foot, 10 lakh square feet की जमीन occupy करते, constructed area, 400 से जादा इनके sales network है, 400 से जादा techno commercial का, और 49 regional offices है पूरे इंडिया में, 71 warehouses हैं, और 1100 distributors हैं, 18,000 retail dealers हैं, इनको अलग-अलग safety, environment, energy, quality related, certification भी मिल चुके हैं, TUV, FA6, sigma related, और अलग-अलग manufacturing related, awards की भी list इन्होंने यहां पे दिये, जो की बहुत अच्छी बात है, उसके बाद इनके partners हैं, तीन, तो उनके, जिनके साथ इन्होंने JV किया है, अलग-अलग technical expertise वगरा के लिए, तो वो दिये वे, पहले Hannel Bureau, Und Lager System, Germany की company है, Automated Storage और Retail Systems के लिए, इसके साथ JV किया है, फिर Combilift Ireland की company है, Ireland की, Material Handling Solutions प्रोवाइड करता है, Long और Oversize Loads के लिए, और Isle Master जो है, Ireland की company वो, Narrow Isle, Versatile, Articulated, Forklift related, मतलब material handling से mostly इनके JV है, related field में, इनके businesses के बारे में, कुछ details यहां पे दिये हुए, वो हम चेक करेंगे, तो सबसे पहला जो आता है, वो आता है furniture business, इसके product scene और यहां पे कुछ mention किये, पहला है living room, bedroom, home utility, cafe and banquet, इन सब के लिए जो कुरसी, table, अलग-अलग ऐसे school में, छोटे table होते हैं वैसे अलग-अलग product scene के यह division से chairs वगएर आते हैं, दूसरा है, material handling का forklift वगएरा होता है, तो वो सब में यह use होता है, industrial product kind of है, फिर आता है mattress, जो गद्दा वगएरा होता है, वो सब यह provide करते हैं, तो यह basic product है, फिर आता है home and lifestyle का, home and lifestyle actually home furniture जो है, अगर हम इनका annual report check करते हैं, मैं दिखा दूँ आपको, तो यह इनके furniture related products है, जो dining room, living room, bedroom में वगएरा इनों ने दिखा है, TV units, wardrobe, shoe racks, beds, अलग-अलग furniture type के जो basic needs related products से वो आता है, उसके बाद आता है bubble guard, जो 2017 का इनका initiative है, उनके timeline के हिसाब से, तो इसमें अलग-अलग industrial products है, यह तो हमारे समझ में नहीं आएगा, तो यह शायद दो products के बीच में, shock absorber kind of protection जैसा कुछ मुझे picks से पता चल रहा है, वो मैं बता रहा हूँ, pallet guard, coil guard, coil को protect करने के लिए, pack guard, packs को protect करने के लिए, wood को protect करने के लिए, material industry के basic needs, material handling, ऐसी चीजों में deal करती है plastic, तो एक, जैसे जैसे population grow होती है, तो ऐसी चीजों का demand obviously बढ़ जाता है, industrialization बढ़ता है, तो उसका demand बढ़ जाता है, क्रेट्स वगरा का demand उसके लिए required होता है, तो वो एक यह company को upcoming future years में plus point हो सकता है, साथ में company को risk भी है, इनका export में कुछ business है, तो यह company dollar related risk को exposed है, और साथ में raw material है, वो crude से related है क्योंकि plastic यूज़ करते है, जो crude का buy product जिसमें लगता है, जहां तक मेरा understanding है, propylene, paroxylene, etc. जो ऐसे, अलग अलग complex chain होते है, polyethylene, वगेरा, तो वो इसके अंदर शायद use होते है, तो वो एक risk, इन्होंने annual report में mention किया है, कि crude prices या फिर raw material prices का risk है company को हो सकता है, तो वो हिसाब से company के share price पे impact दिखाई दे सकता है, और दूसरा, जो इनके financial details है, वो हम check करने की कोशिश करेंगे, financial, financial, financial results पे अगर हम click करते हैं तो, यहां पे financial highlights करके option दिया हुआ इन्होंने, अगर हम अगर हम नील कमल BSE filings पे जाते हैं, तो वहां पे कुछ financial details easily available हैं, तो directly हमें आसानी से देखने के लिए हो जाएगा, तो यहां पे results करके option है, इस पे अगर मैं click करता हूँ, तो यहां पे annual trends अगर हम देखते हैं, तो इनका जो revenue है, वो 16, 165 करोड, फिर 188, 177 करोड, फिर 209, और फिर 210 करोड के करीबी million में दिया है, तो मैं करोड में बता रहा हूँ, और इनका जो profit margin है, वो लगबग 8-10% के बीच में, लास्त 3-4 years के लिए, 5 years के लिए, और जो net profit margin है, वो 2-5% के बीच में, तो इनका margin बहुत cut-to-cut है, तो थोड़ा भी influence इनके overall performance को impact कर सकता है, वो एक चीज मुझे feel हो रही इसके बार में, और इनके annual report में page number 137 पर अगर हम देखते हैं, तो इन्हों नहीं आप ही दिया, इनका जो plastic division है, वो mostly revenue में है, वो 1,96,000 lakhs, और जो lifestyle furniture, furnishing business है, 21,000 lakhs है, तो लगबाग 10% इनका lifestyle furniture से आता है, और plastic division जो है, 90% करता है, और इनके annual report में ये भी दिया हुआ है, कि इनका majority business है, 90% plastic business से आता है, 10% revenue जो company का business है, वो retail business है, तो बहुँ सा लोग ऐसा लगता है कि Neil Kamal से plastic business में, मगर इनका 10% revenue retail से भी आता है, जो at home, इनकी जो cities में वगरा, malls में वगरा दिखाई पड़ता है, अगर आपने notice किया होगा तो, तो वहाँ पर यह दिखाई पड़ता है, वीडियोज पर आप click करते, share market friend channel में जाके, तो बहुत सारे वीडियोज है, जहां से आपको अलग-अलग topic पर और company से related videos, मैंने जो मना है, कोशिश किये छोड़ी सी, तो वह आप देख सकते है, Thank you very much for listening, share market friend.